यदि आप SSC, बैंक, रेलवे, डिफेंस या राजस्थान भरती परीक्षा की तयारी कर रहे हैं तो आज ही लाहर कलासेज को सब्सक्राइब कीजिए जहां से हिंदी की उत्पती हुई है, वहां से हम पढ़ दे आ रहे हैं यहनकि एक-एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से पचा-पचा के पढ़ रहे हैं ताकि हमारा एक्जाम के इंदर एक भी क्यूशन गलत न हो तो आज हम साथ यह पढ़ेंगे संदी और संदी हैं तो क्लास को करता है स्टार्ट पतापर से एक बार सभी दोस्तों को जोड लीजेगा क्लास का लिंक सेर कर दीजेगा सभी को बता दीजेगा क्लास स्टार्ट जाता है कहां पे लिखा जाता है यह अभी आपको संदी पढ़ेंगे तो संदी के example के अंदर मिल जाएगा तो दोनो टाइप से लिख सकते हो पहली बात तो यह दोनो परकार के right है जैसे आप हिंदी लिखते हो ना तो एक तो हिंदी ऐसे लिखते हो उपर संदी है क्या संदी का अर्थ क्या होता इसका जो साब्दी का अर्थ है हम क्या पढ़ रहे हैं अभी संदी की बात करेंगे फिर इसके विच्छे दिया विग्रे की बात करेंगे तो देखिए साथ यह संदी है संदी सब्द बनता किस से है सम धन धी से सम आदा होगा और धन यह कि किसका योग है इसके अंदर धी का संधी सबद को तोड़ा जाये तो कैसे तोड़ेंगे संधी चीक है अच्छे से समझना साथ यूँ है exam के अधर यहां से आपके दो प्रशन आएंगे ठीक है दो यहां तीन प्रशन यहां से आजाते हैं संदी वाले कॉंसेट से तो इसको आपको अच्छे से समझना जरूरी है समधन धी से बनेगा संदी अब भाई बात करेंगे इसके साब्धिक अर्थ की कि इसका साब्धिक अर्थ क्या होगा मेरे साथ साथ नोट्स बनाते चलिएगा भाई चीक है बाद में कहोंगे पीडियेप दो वो दो देखिएगा बोड इसके नहीं हो पार आ है तो मैंने आपको बता दिया नोट्स बनाते चलना है धीरे पड़ा रहा हूँ जादा इस पेड़ नहीं है आराम से समझ में आ रहा होगा साथिक अर्थ क्या है तो साथियों सम धन धी साथिक अर्थ हो जाएगा मेल मिलना ठीक है मेल इन दोनों का मेल होगा मेल या जोड कह सकते हैं जोड हो रहा है धन जिसको हम कहते हैं जोड समझोता हो रहा है इन दोनों के बीच क्या हो रहा है समझोता हो रहा है ठीक है आपने पड़ा होगा संदी की समझोता किया यहां पिर कह सकते हैं मित्रता की फ्रेंड सीप की यह सब इसके साब्दिक आर्थ हो जाएंगे संदी का साब्दिकर क्या होगा मेल जोड समझोता या मित्रता इनिकी संदी होता क्या अभी इसकी परिपासा से आपको पता चल जाएगा दो वर्णों के योग में जो दो वर्णों का योग होगा फिर जो बदलाव होता है उसे हम संदी कहते हैं किसको कहенगे? देखियेगा, दोवरनो के योग होगा और उसमें जो बदलाव होगा उसको संदी कहेंगे, अब ही बताएंगे. ठीके, सिर्फ दोवरनो के योग को संदी नहीं कहेंगे, दोवरनो के योग के बाद उसके अंदर परिवर्तन भी होना चाहिए, बदला भी होना चाहिए, तो सबसे पहले तो संदी बना किसे हैं, सम धंधी से बना है, सादिक अर्थ क्या है, मेल जोड समझोता या मित्रता आप जो भी कह सकते हैं, ठीके, अब साथ यूं देखिएगा, यहाँ पे आपको क्या कर परना पड़ता है, यह संदी इसकी परिवासा लिखना चाहिए, तो संदी की परिवासा कैसे लिखेंगे, तो साथ यूं देखो, संदी की परिवासा क्या लिखेंगे, दो वर्णों के योग से होने वाला बदला भी संदी, मैं पहले परिवासा लिखता हूँ, फिर आपको पहले आपको चैनल के अंदर प्लेलिस्ट मिलेगी हिंदी बीएशटीसी लिए की वहाँ पे आप ये क welding देख सकते हैं पाकी वाली जो भी आपके छूटी है दो वर्णों के योग से होने वाले बदलाव को क्या कहते हैं आप कोगे अगर बदलाव नहीं हो रहा है तो साथियों अगर बदलाव नहीं हो रहा है तो क्या होगा अगर साथियों बदलाव नहीं हो रहा है तो वो संदी नहीं होगी वो क्या होगा वो संयोग होगा उसको हम संयोग कहेंगे क्या कहेंगे संयोग हुआ है वो जुड़े हैं सिरफ संदी नहीं हुई है संदी कब होगी दो जुड़ेंगे उसके बाद उसमें बदला होना चाहिए कैसे बदला अभी बात करते हैं कैसे बदला होगा अभी बात करते हैं जैसे मैंने के दिया दूद वाला मैंने लिख दिया दूद वाला ठीक है तो अब सातियों दूद वाला कैसे बनता है इसको तोड़ो दूद वाला कैसे बने का इसको तोड़ो तो आप क्या करोगे दूद धनवाला करोगे यह दूद हो गया प्लस वाला दूद प्लस वाल परिवर्तन हुआ क्या कुछ परिवर्तन नहीं हुआ है तो यानि इसमें परिवर्तन नहीं हुआ है तो यह संदी नहीं है अब यह दूद्वाला में क्या हुआ है संयोग हुआ है संदी नहीं हुई है समझ में आना चलिए संदी होगी तो एक आदा आकस जैसे हमने समधन धी क किया था समधन धी किया था तो बन क्या रहा था संधी बन रहा था अब ये कैसे बन रहा था समधन धी था म कहां गायब हो गया और बिंदी आ गई यानि कि ये परिवर्तन हुआ है तो परिवर्तन होगा तो ही संधी होगी अगर बदलाव नहीं हो रहा है परिपासा अच्छे स संदी कहेंगे अगर बदलाव नहीं हो रहा है तो वो संदी नहीं संयोग होगा क्या होगा संयोग तो ये चीद को आपको यहां से कलियर हो गई अब भाई देखिएगा अब चलते हैं आगे संदी की परिपासा आपकी कलियर हो गई अब साथियों संदी आपका कलियर हो गया त ठीके सब्द को पड़ाए अभी तक संदी बहुत बड़ी है अराम से पड़ेंगे अच्छे से समझ में आएगा जिसको भी संदी हाड लगता है उसके लिए मौका है इसको सरह बनाने का है क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से पड़ाने वाला हो पाई अच्छा सा सरल्चा संदी बना दोँगा बहुत ही बेसिक तरीके से देसी तरीके से समझाओंगा देखिएगा साथ यों संदी हमने बता दिया है संदी विच्छेν क्या होता है तो संदी ने देखे इंके साथ यों लोगों को confusion होगा कुछ लोग मुझे गलत भी बोलेंगे कि सर आपको पता नहीं है ये चीज गलत है लेकिन हाकिकत ये है ठीके हाँ महान वेग्यानिकों से पूछना जिन्नोंने हिंदी के इंदर PhD कर रखी है उनसे पूछना भाई साथ संदी का विलोम क्या होता है तो वो क्य आपको विग्रह और विच्छेद अकर दोनों मिल जाए न देखना यहां पे आयाम से समझना साथ यूँ गलत मत करना अगर आपको एक्जाम के इंदर मिल रहा है क्या मिल रहा है कि संदी सबद का विलोम क्या होता है तो आपको अगर विग्रह मिल रहा है और विच्छेद होता है लेकिन ज्यादा सख्य हम किसको मानते हैं विग्रे को मानते हैं ना किविच्छेद को संदी और संदी विग्र ठीक है परदान संदी कोई तो साथियों होगी परदान संदी और दूसरी होगी गोण संदी अब आपको यह तो कहां थी? हमने पढ़ी तक नहीं हम तो स्वर संदी वेंजन संदी विश्रक संदी पढ़ते हैं जी हाँ वो तो पढ़ते हो लेकिन पहले बैसिक पढ़ लोगे न तो वो अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आपने भवन के नीव मजबूत बनाई है न तो उसके उपर 6 माले, 7 माले, उतने बना सकते हो लेकिन अगर ब्हवन है नीव है वो कमजोर बना दी और फिर माले बनाने चले हो तो भाई वापस से नीव तो मजबूत करने ही पड़ेगी पहले फिर उपर बाले बन बनभाएंगे तो आपको सबसे पहले तो यहां पर समझ न ही पढ़ेगा बैसिक पर्थमपद का और दूसरा पद है न तो पर्थम पद का जो पर्थम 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 यह दोनों अगर आपस में जूरते हैं और अपने ही इस्तान पर बदलाओ करते हैं अबी मैं समझाओंगा, एक example लेके समझाओंगा, अपने ही इस्तान पर बदलाओ करते हैं, परदान संदी में क्या होता है, जहाँ पे जूड रहे हैं, वहाँ पे अपने ही इस्तान पर बदलाओ करते हैं, तो उसको तो हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे परदान संदी, लिखिए मैं भासा बोल रहा हूं लिखिए यादी पर्थम पद का अंतीम वरण तता दृत्ये पद का पर्थम वरण आपस में जुड़कर अपने ही इस्तान पर बदलाव करते हैं तो उसको परधान संदी कहा जाता है गोण संदी में क्या होगा बदलाव है वो दूसरी जग पर नहीं होगा यहीं पर बदलाव नहीं होगा दूसरी जगे होगा बदलाव है वो दूसरी जगे होगा अब कैसे होगा एक ऐसा एक्जामपल लेते हैं जिसके इंदर परधान संदी भी है और गोण संदी भी है ठीके हाँ परधान संदी भी है और गोण संदी भी है ऐसा लेके आपको बताते हैं, देखिएगा, ये समझ में आया नहीं आया पहले, एक example लेते हैं, समझ में आचाएगा, चलिएगा भाई, देखिएगा, मैंने लिख दिया रामायन, बताओ भाई, कौन सी संदी, परधान या गौन, बताओ, तो देखिएगा, मैं इसको कैसे explain करूं कि मैं आपको बताता हैं, ये पलस है न, ये पलस है न, तो इस पलस है, ये जो इदर वाला भाग, और इदर वाला भाग, दो भाग आपको दिख रहे हैं, ये वाला भाग ये है, और ये वाला भाग ये है, तो सात्यों, इस वाले भाग को क्या का जाता है, पर्थम पद का जाएगा इसको क्या का जाएगा द्वीत्य पद का जाएगा इसको पहला पद का जाएगा तो इसको क्या का जाएगा दूसरा पद का जाएगा इसको पूरो पद का जाएगा तो इसको पर पद का जाएगा पूरो पद धिमाग में रखना यहां से ठीक है पहले वाला पद आत का अंतीम वरण क्या है म और दूसरे पद का पर्थम वरण म अगर म और जुड़के इसी इस्तान पर अगर परिवर्तन हो ने इनी दोनों में परिवर्तन हो तो उसको तो कहते थे परधान संदी क्या का जाता था परधान संदी और अगर परिवर्तन या भी न या हो या न हो ल रामधन आयन, ठीक है, तो रामधन आयन से बना रामायन, अब साथ यूँ यहां पर देखिए कि आपको कुछ दिक्रा होगा, क्या दिक्रा होगा, यह पर्थम पद, यह द्वित्य पद, यह पर्थम पद का अंतीम वरण, यह द्वित्य पद का पर्थम वरण, यह दोनों तो यह म और जुड के क्या बना रहे हैं मा बना रहे हैं और यहां पे मा बना रहे हैं इसी स्थान पर परिवर्तन हो रहा है तो यह तो परदान संदी हो गई क्या हो गई परदान संदी की इसी स्थान पर परिवर्तन हो रहा है अब परिवर्तन एक जगे और हो रहा है यहां प परिवर्तन हुआ है तो दूसरी जगे परिवर्तन होगा देखिए का पर्थम पद का पर्थम पद का कौन सा अंतीम वरण पर्थम पद का अंतीम वरण जुड़ता है प्लस जो दुवित्य पद है कौन सा दुवित्य पद होता है दुवित्य पद का कौन सा पर्थम वरण दुनों जुड़के परिवर्तन जहां पर जुड़े हैं वहां पर होता है परिवर्तन अगर उसी इस्तान पर होता है तो तो वह संदी कौन सी परधान संदी जैसे कि यहां पर दिखिये मह और और जुड़के परिवर्तन कर दिया मा बन गए और परिवर्तन अगर दूसरे इस कि गोण संदी यानि कि रामायन सबद के अंदर कौन सी कौन सी संदी या परधान संदी भी है और गोण संदी भी है इसी एक्जामपल को लेके मैंने आपको परधान संदी और गोण संदी दोनों के बारे में बातें बता दी तो अब संदी क्या होता है ये तो आपका तो तीन ही क्यों है, चार क्यों नहीं, पांच क्यों नहीं, साथ क्यों नहीं, आठ क्यों नहीं, तीन परकार क्यों रखे संदी का, क्या उनका मन पड़ा वैसे रख दिया, नहीं भाई, संदी के तीन परकार क्यों होते हैं, अभी बात करेंगे, ठीक है, हाँ, बहुत ही अच् क्यों नहीं बता ओ तीन परकोस हो संदी के तीन परकार क्यों होते हैं वरन होते न वरने वारनों के योग से वरन के योग करते हैं तबी संदी से समझोगे न तो आपको सारी संदियां कपलिट हो जाएगी वरणों का जो योग है ये योग कितने छे परकार से होता है वरणों का योग है वो साथ योग कितने परकार से होता है वरणों का योग छे परकार से होता है ये छे परकार कैसे देखिएगा वरण है न कोई पद हो अंतीम के अंदर स्वर आया या नहीं आया तो इस वाले स्वर की बात कर रहा हूँ एनकि किस-किस परकार से इसका योग हो रहा है वो बात कर रहा हूँ तो देखो साथ यूँ अगर अंतीम में स्वर आ गया फिर वापस इसका तो पहला पद होगा और ये पीछे रहेगा यहां पे साथ यूँ, यहां पे अगर वापस क्या आगया च्छे परकार से किस-किस परकार से हो रहे हैं, देखिएगा हैडिंग है, पहली, यहां पे पहला किस-किस से हो रहा है यह कोई पद है, इसके last में आ गया स्वर और यहां पे पहले स्टार्टिंग के अंदर क्या आ रहा है स्टार्टिंग के अंदर ही आ रहा है स्वर और पीछे कोई पद आ रहा है इस परकार की संदी होती है इस परकार की संदी होती है यहां कि पीछे देखिए पर्थम वरड का अंतीम वरड अच्छे से समझना अगर यहां से जिसको कलियर हुआ समझ में आया उसके पूरी संदी है वो इजी हो चाएगी यहां से जिसको समझ में नहीं आया मेरे भाई हूँ संदी नहीं आएगी फिर बोलोगे यह टॉपिक हाड है बिलकुल हाड नहीं है बैसिक से समझा रहा हूँ किसी नहीं समझाया होगा आपको तो अच्छे से समझना भाई ठीक है बैसिक से समझा रहा हूँ लेखिएगा बै पैसिक से समझाने की कोशिस कर रहा हूं, राम, तो ये राम है, इसके पीछे क्या रहा है, अ आ रहा है, और प्लस यहां आगे क्या रहा है, अ आ रहा है, तो ये ये स्वर है, और ये क्या है, ये स्वर है, तो ऐसी में बात कर रहा हूं, ये कोई पद है, कोई पद के सबसे ला स्वर और स्वर, ये वरणों का पहले टाइप था, वहाँ से पहली संदी निकल गी स्वर, अब दूसरे परकार से वरण कैसे जूटते हैं, तो देखिएगा, वरण दूसरे परकार से स्वर और स्वर तो जूटके, अब हो सकता है पहले स्वर आ जाए और फिर क्या आ जाए वेंजन आ जाए ठीक है? अच्छे से लिखता हूँ ताकि आपको कलियर हो चके देखिएगा ये कोई पद है इस पद के लाष्ट में क्या आ गया? स्वर पहले पद के लाश्ट में स्वर आ गया और यह दूसरा पद है दूसरे पद के पहले क्या आ गया वेंजन और फिर यह दूसरा पद है तो ऐसे भी तो हो सकता है कि स्वर और वेंजन जुड़े यहां फिर ऐसे भी हो सकता है कि यहां पे वेंजन आ जाए यहां पे वेंजन आ जाए और यहां पे क्या आ जाए स्वर आ जाए फिर पद हो यहां पिर तीसरा तरीका दोनों वेंजन वेंजन हो सकते हैं न यहां पे भी वेंजन हो सकता है और यहां पे भी क्या हो सकता है वेंजन हो सकता है फिर पद हो समझ में आया नहीं आया बात अब कहोगे वेंजन संदी निकलेगी संदी का दूसरा परकार पता चल गया कहां से निकली यहां से निकली है संदी का दूसरा परकार वेंजन संदी देखिएगा मेरे भाईयों स्वर और स्वर जुडते हैं तो स्वर संदी होती है ये वर्णों का परकार है वर्ण कैसे जुडते हैं छे परकार से जुडते हैं और वापस यहां से संदी कैसे निगली वो भी मैं आपको समझाते जा रहा हूँ तो पहला स्वर और स्वर जुड़े तो स्वर संदी होगी वर्णों के पहले टाइप में दूसरे टाइप में क्या होता है स्वर और वेंजन भी जुड़ सकते है वेंजन और स्वर भी जुड़ सकते है जहां पे भी वेंजन जुड़ रहा है उस संदी को क्या कहते हैं वेंजन संदी का जता है जहां पे भी स्वर जुड़े का दोनों स्वर जुड़े हैं स्वर संदी कहेंगे एक स्वर और एक वेंजन है या दोनों वेंजन है तो उसको कहेंगे वेंजन संदी सवरों का कितना टाइप हो गया वरनों का, ये तीसरा टाइप, दूसरा टाइप था, ये तीसरा और ये चोटा, चार परकार से हमने वरनों का योग पड़ लिया, यहां से मैं साप कर देता हूँ, अच्छे से आपको दिख सके, ठीक है हाँ, अब मैं इसको छोटा करूँगा, ताकि आपको समझ में आ सके, इसको मैं छोटा करके, यहां पर सेट करूँगा, उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिएगा, ये चार परकार से वरनों जुड लिए हमने, अब पांचवे टाइप से वरन कैसे जुडते हैं, तो देखो साथ य यहां ऐसा हो सकता है, कि लाश्ट में क्या हो, विशरग हो, ठीक है, पहले पद के लाश्ट में विशरग हो, और इस पहले पद के पहले क्या हो, वेंजन हो, ऐसा भी तो हो सकता है, तो साथ यहां पर विशरग जुड़ेगा, इस संदी को कहा गया, विशरग संदी, बस वर च्छे परकार से वर्णों का योग होता है स्वर और स्वर जूटते हैं स्वर और वैंजन भी जूट सकते हैं वैंजन और स्वर भी जूट सकते हैं वैंजन और वैंजन भी जूट सकते हैं विशरग और स्वर जूट सकते हैं विशरग और वैंजन जूट सकते हैं आप को का पहला सब वरण होना चाहिए विश्रग और नियम यह है हिंडी का कि किसी भी सब्द का किसी भी सब्द का पर्थम वरण है वो विश्रण नहीं हो सकता किसी भी सब्द का पर्थम वरण क्या नहीं हो सकता विश्रग नहीं हो सकता इसलिए विश्रग संदी के अंदर दो परक स्वर्प्लस विष्रग भी तो जुड़ सकता है नहीं साथ यूँ स्वर्प्लस विष्रग जुड़ेगा तो यह कोई पद हो चाएका इससे पैले वाला यह होगा और किसी भी पद का किसी भी सब्द का पहला सवर्ण होगा वो विष्रग नहीं हो सकता ये इंदी का नियम है याद रखना किसी भी सब्द का पहला वरण क्या विश्रग नहीं हो सकता तो हम इसको इस परकार से नहीं जोड सकते तो छे परकार कौन से हुए वरनों का छे परकार से योगड़ा परकार, दूसरा, तीसरा, चोथा, पांच वा और छटा, वरणों का छे परकार से योग होता है, और जब छे परकार से योग होता है, तो कितनी संधिया हमारे सामने निकल के आती है, साथ, स्वर से छुड़ेगा, बस कंलियर हो गया, अब याद रखना, जहां भी स्वर से संदी बास पाई गैराई में चले गए हाँ समुदर में दूर नीचे समुदर के तलटी में जाके गोता लगाया तो हीरे मोती हाथ में लगेंगे लेकिन बेसिकसर अंदर गैराई में जाके पढ़ना होगा स्वर संदी होती क्या है तो पता चला स्वर और स्वर जुड़ते हैं स्वर संदी होती है कैसे बनी पता चल गया वर्णों का छे परकार से योग होता है उसमें से बन टाइप से बनती है स्वर संदी स्वर और वेंजन जुड़ो वेंजन और स्वर ज और इन 6 परकारों को हम 3 परकार के अंदर ही donate अलग लग कर पाते हैं आपने देख लिया विसरक विसरक आरा है समान हो चाएगा स्वर जोड़ो या वेंजन जोड़ो विसरक संदी कहेंगे स्वर स्वर है तो स्वर संदी कहेंगे और बाकी वाले जो 4 है स्वर के साथ वेंजन स्वर जोड़ो या पर दोनों वेंजन हो उसको हम वेंजन संदी कहेंगे तो मेरे भाईयों बताओ यहां से पता चला या नहीं चला कि संदी होती है संदी के तीन टाइप सी क्यों होते हैं किस-किस को पता चल गया कि संदी के तीन परकारी क्यों होते हैं कम जादा क्यों नह ठीक है अब साथ यूं लेखिएगा अब हमें क्या करना है संदी के तीन परकार कौन-कौन से होते हैं एक बार मैं आपको लिखा देता हूं यहां पे संदी के अब परकार कैसे होते तीन वो तो मैंने आपको बता दिया तो अब संदी के तीन परकार कौन-कौन से होते हैं तो अब भी आपको बताया ठीक है स्वर और स्वर जुडेंगे दूसरी संदी कौन सी होती है आपको वेंजन संदी होती है कैसे बनती है वेंजन के साथ स्वर स्वर के साथ वेंजन या फिर दोनों वेंजन जुडेंगे तो बनेगी वेंजन संदी समझ में आ गया तीसरी संदी हो होते हैं वो तो आपको पता चल गया तो अब हम बात करेंगे स्वरसंदी की पहला कौन सा है स्वरसंदी पहला परकार कौन सा स्वरसंदी तो अब बात करेंगे स्वरसंदी की कि यह स्वरसंदी क्या होता है हमें यह आप अच्छे से समझना है ज्यादा example नहीं लेने बस इसका basic जो काम है वो काम clear करना की वास्ता में इसका आधार क्या ये होगा कैसे example चाहिए 10 करो, 1000 करो या 1 करो समझ में आना चाहिए ठीक है तो देखिए का आप हम पढ़ने वाले हैं स्वरसंदी, स्वरसंदी पढ़ने वाले हैं स्वरसंदी, हेडिंग लगा दीजिए का स्वरसंदी, क्या पढ़ने वाले हैं स्वरसंदी पढ़ने वाले हैं साथियों स्वरसंदी, अब पढ़ेंगे भाई स्वरसंदी, तो स्वरसंदी के साथियों देखिए का स्वरसंदी में स्वर प्लस स्वर्द जुड़ता है आप सबको पता है स्वर के साथ स्वर्द जुड़े का मैंने आपको बता दिया था स्वर्संदी होती कैसे यहने कि बहुत सी चीजें वैसी के वो आपको अभी पता चल गई क्या हो रहा था यह कोई पद था इसके अंत में स्वर आ रहा था और यह दूसरा पद था तो इसके पहले स्वर आ रहा था और बाद में यह वाला पद होता था स्वर के साथ स्वर का योग होगा स्वर संदी में क्या होता है स्वर के साथ स्वर का योग ठीक है स्वर के साथ क्या होगा स्वर का योग होगा ऐसी संदी को क्या कहेंगे स्वर संदी परिबासा चाहे तो लिख सकते हो योग होने के बाद क्या होगा योग से होने वाला बदल ठीक है स्वर के साथ स्वर के योग से यहां से अच्छे से लिख देता हूँ भाई स्वर के साथ स्वर का योग होने से होने वाला होने होने से होने वाला यह उत्पन बदलाव उत्पन बदलाव क्या कहलता है उत्पन बदलाव कहलाएगा स्वर संदी तो स्वर संदी किसे कहत तो उससे जो उत्पन बदलाव होगा, जिससे जो भी बदलाव होगा, उस बदलाव को कहेंगे, क्या कहेंगे, स्वरसंदी, चीके, बदलाव नहीं हो रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, संयोग हो जाएगा, संदी नहीं होगा, ये चीज तो आपको पता चलगी होगी, तो स्वर्संदी बात खतम स्वर्संदी के शेकर करते हैं लिए बाजसंदी के 5 प्रकारी, विश्रग में क्या होता आपको पता चल गया वैसे हम यहां स्वर संदी के पांच परकार है तो यह पांच परकार क्यों होते हैं जैसे समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि स्वर संदी के पांचों परकार कौन-कौन से हैं और कैसे यह बनते हैं आराम से पता चल तो भाई देखो, अब बयात करते हैं, पांच परकार क्यों होते हैं और कैसे होते हैं, घेडिंग लगा डेता हूं, मैं यह आप लैडिंग ना लगाओं तो भी चलेगा, साथ यूं आपने वडनमाला पड़ी या नहीं पड़ी या नहीं पड़ी या, कितने स्वर होते हैं तो आप काओगे स्वर होते हैं ग्यारा कितने स्वर होते हैं ग्यारा स्वर होते हैं ठीक है परतेक स्वर अपने साथ सेस रहे अन्ने सवरों से योग करेगा या नहीं करेगा बिल्कुल करेगा ठीक है अब कुल जोड़े कितने सवरों के सवर होते है 11 और परते एक सवर एक दूसरे सवर से योग करता है सवर संदी का मतलब क्या होता है सवर प्लस सवर ठीक है तो 11 सवर होते हैं और ये वापस 11 सवरों के साथ क्या करेंगे योग करेंगे यह जोड़ों से आपको मतलब नहीं रखना है यह तो बैसिक सी चीज़े हैं आपको तो यह मतलब रखना है कि यह संदी अब हो कैसे रही है तो स्वर 11 होते हैं आप सब को पहले ही बता दिया है पहले ही पढ़ा दिया गया है कि स्वर है वो 11 होते हैं बेसिक से हिंदी के अंदर तो देखो कौन-कौन से होते हैं एक बार मैं लिखता हूँ यहां पे ठीक है कौन-कौन से होते हैं एक बार मैं यहां पे लिखता हूँ तो देखिएगा एक तो साथियों देखिए अब पूरा नहीं लिखूंगा ठीक है क्योंकि यहां पर आपको एक-एक समझाना पड़ेगा यहां फिर एक बार पूरा लिख देता हूं कोई बात नहीं छोटी री आती है छोटी री के बाद क्या आता है ए आएगा उसके बाद ये वाला ए आएगा उसके बाद क्या आएगा ओ आएगा और उसके बाद क्या आएगा और उसके बाद क्या आएगा अओ आएगा हो गए ग्यारा गिनो एक दो तीन चार पांथ छे साथ आट नो दस औ सब्सक्राइब यह क्या है यहाँ पे मैं आपको बैसिक सी चीजें बताने वाला हूँ देखो होता क्या है अगर यह समान समान के साथ जोड़ेंगे ध्यान रखना भायो अब समझना बहुत जरूरी है अब समझना बहुत जरूरी नहीं अगर कहीं ऐसा हो रहा है तो इन दोनों से क्या बनेगा हमेसा आ ही बनेगा यहाँ संधी भी आपको यहाँ से समझ में आ जाएगी संधी भी कंप्लिट हो जाएगी कल मेरे को बस थोड़ा सा इसको एक्स्प्लेन करना रहेगा देखो भाई अ चाए आ से जुड़ो यहाँ चाए अ से जुड़ो बात तो एक ही है ठीके अ आ से जुड़ेगा यहाँ अ अ से जुड़ेगा तो यह वाली इस दोनों कंडिशन के क्या बनेगा आ बनेगा यहाँ कि इसका दिरग रूप बनेगा ठीके यह चीज समझ में आ गई उसी परकार E चाहे साथ यूँ बड़ी E से जुड़ो या फिर बड़ी E है वो सोटी E से जुड़ो इस कंडिशन के इंदर हमिसा क्या बनेगी बड़ी E बनेगी ये चीज ध्यान आ गई आ गई छोटा हूचा है बड़े हूच के साथ जुड़ अब ये कैसे जुड़ेंगे ये समझ में नहीं आ रहा हूगा तो ये मैं समझाओंगा जब संदी पढ़ेंगे तब अभी तो मैं आपको संदी के पांच परकार है तो ये स्वर संदी के पांच परकार है तो पांच परकार कैसे वो समझा रहा हूँ अगर ये आपको समझ में आ गया तो संदी अपने पाँ जाएगी, क्योंकि जब मैं संदी पढ़ाऊंगा तो आपको यह तो आप पहले पढ़ा चुके हैं, हाँ भाई, परकार कैसे होते हैं, वहीं से तो पता चलता है कि यह बनी कैसे हैं, तो ध्यान रखना भाई, अच्छा सा नॉलेज मिलने वाला है, इसी परकार साथियों उस छोटा उस से चाहे बड़ाऊं मिलो, या बड़ाऊं से चाहे छोटा उ मिलो, उस कंडिशन के इंदर हमें साब बड़ाऊं मिलेगा, बस यहां तक, तीन स्टेप तक जाना है, कहां तक, आ, ई, और बड़ाऊं तक, आ, ई, और बड़ाऊं तक जाना, यहां तीन स्टेप यहाँ पे ज़्यादा वरियता है दिर्ग वाला है ठीक है दिर्ग वाला है दिर्ग रूप यहाँ पे आ रहा है तो इस संदी का नाम दे दिया गया दिर्ग संदी ठीक है यह पहला टाइप हो गया संदी का परतम परकार से इस संदी का नाम क्या दे दिया गया दिर्ग संदी ह क्या होती है जहां भी आ मिला रहे हैं जहां बन रहा है ई बन रहा है समान वर्णों से समान जाती के हमने पढ़ाता सजाती है इनकी जाती समान है या नहीं है हाँ तो यह समान जाती वाले मिलके बड़ा वाला बना रहे हैं अपने वाला इनको मत लेना चीक है ओनली फॉर तीन इस्टेप को यहां तक मत जाना, इनके लिए अलग है, ठीके, हाँ, तो यहां तक जा रहे हैं, तीन इस्टेप के अंदर ही होती है दृग संदी, समझ में आ गया, उसके बाद देखो, उसके बाद आगे क्या होता है, अब आगे साथ यूं क्या होता है, उसकी बात करते हैं, अ हो या आ हो ठीक है अब यहां पे थोड़ा सा आपको दिक्कत होगी चलो मैं अलग लग दुबारा दुबारा लिख लिख के समझा देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ सके दुबारा लिखता हूं यहां पे आपके नहीं मिटाओंगा यहां मैं क्या कर देता हूं के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं कि यह समझ में आ जाए न तो पर संदी बहुत आपका सरल बन जाएगा और सभी संदी से डरते हैं लेकिन वो डर अगर भाग जाए न तो मुझे यहां से बहुत खुसी मिलेगी कि आपके संदी कंप्लेट हो गया देखिए इसके अंदर साथि हैं तो क्या बनेगा ए बनेगा अगर अ वर आ ए के साथ जुड़ते हैं तो ए बनेगा चाहे अ प्लस छोटी ई आओ यहां फिर बड़ा आ प्लस छोटी ई आओ इन दोनों से क्या बनने वाला है ए बनने वाला है यह जो यह वाला ए है इन से बनता है तो अगर यह बन रहा है तो ये पहला टाइप हो गया एक तो ये इस परकार अगर A बन रहा है तो ठीके यहाँ पे क्या बनेगा A बनेगा ये A है ठीके थोड़ा सा साथ नहीं लिखा है तो मैं लिख देता हूँ A और A मिलके छोटी E से क्या मिला रहे है चाए A जुड़ो या A जुड़ो छोटी E के साथ जुड़के A बनाएंगे उसके बाद यही A और A बड़ी E के साथ जुड़के क्या बनाएंगे आपको गए बड़ी E नहीं चाए छोटी E के साथ जुड़ो या बड़ी E के साथ जु यहां यहां सब कुछ हमारा वापस आ गया देखो यहां पर आपको कैसे एक बात समझ लो यहां पर कान गांट मांद के यहां से सुनो भाई देखिएगा क्या सुनिए यह अ और आ है न यह अगर छोटी ई और बड़ी ई के साथ जुड़ेंगे न यह अ और आ गर छोटी ई और बड़ी ई के साथ जुड़ेंगे तो ए बनेगा अ चाहे साथ यूँ छोटी ई के साथ जुड़ो या बड़ी ई के साथ जुड़ो आ चाहे सोटी ई के साथ जुड़ो या बड़ी ई के साथ जुड़ो हमेशा क्या बनेगा ए बनेगा और जहां ऐसा होगा वो पहला प्रक्रम है आपको समझ में आ गया पहले वाला आपको समझ में आ गया कैसे बन रहा उसी परकार ये वाले अ और आ अब उ और उ के साथ भी तो जुड़ सकते हैं तो अगर ये अ और आ है ये उ और उ के साथ जुड़ेंगे तो क्या बनेगा तो आपको पता होना चाहिए ओ बनेगा क्या बनेगा ओ बनेगा इसी परकार ये अ और आ अगर री के साथ जुड़ते हैं अब री तक जाना है आगे नहीं जाना यहाँ पे आप समझो, यहाँ पे यह basic है, अगर यह basic आपको समझ में आगे हैं, तो वहाँ पे आपको देखते ही पता चल जाएगा, कि यह यह जुड़ेगा, यह संदी होगी, चीक है, तो इसलिए मैं आपको basic पढ़ाने की कोसिस कर रहा हूँ, और अगर री के साथ आपको पीछे रहे, ए, ए, और अव, अव, ओके, ए, ए, और अव, अव की अभी बात करते हैं, इनकी क्या जड़ है, अगर साथियों अ और आ है, अगर साथियों अ और आ है, अ और आ क्या हो रहा है, अगर अ और आ साथियों ए और ए से जुड़ रहे हैं, चाहे अ एक बार समझा चुका हूँ अगर नहीं आया समझ में पूरी संदी पड़ाओंगा पहले यह बता रहा हूँ इसके पांच प्रकार क्यों है वो समझा रहा हूँ और आगर ए और ए से जुड़ेंगे तो बड़ा ए ही बनेगा ठीक है बड़े वाला ही बनेगा उसी प्रकार और वरदी संदी हो जाएगा यहां पर वरदी होगी यह संदी का तीसरा पॉइंट समझ में आ गया बस भाई तीसरा पॉइंट यहां से आपको यह समझ में आ गया तब चौथा और पांचवा कौन सा है उसकी बात करते हैं ठीक है यह तीन परकार संदी के क्यों होते हैं यह तो तो क्या होगा, ये क्या होगा, ये ये होगी, ये ये में बदल जाएगी, ये ये में बदल जाएगी, और यहाँ पर उसकी जो भी मात्रा होगी, वो मात्रा लग जाएगी, इसी परकार उ और उ होगा, तो उ और उ के साथ भी कोई अन्या असमान स्वर जुड़ेगा, तो क्य कीसरा टाइप हो जाएगा? इस वाली संदी को कहते हैं यहां संदी, क्या का जाता है? यह संदी का चौता टाइप है, ठीके, तीन पढ़ चुके है, दिरग, वरधी और गुंण बता दिया कैसे बनती यह, अभी तेक हमने संदी नहीं पढ़ 갖고 Já, हैं बनी कैасे? ते, कीसे बनती कोई भी स्वर जुड़ो ओ के साथ कोई भी स्वर जुड़ो और अउ के साथ कोई भी स्वर जुड़ेगा तो एक क्या बन जाता है ये बड़ा ये बन जाता है आए ये ओ बन जाता है आउ और ये बड़ा ओ बन जाता है आउ जिसको कहते ये बन जाता है आउ बस ये वाले बन साजय कि स्वर संदी है हम पढ़ने चाह रहे थे स्वर संदी मैंने आपको कहा कि स्वर संदी लग रागा समझ में नहीं आ रहेगा पहली बार पढ़ete छाग चाहरे होाई मैं नहीं पितने परlier संदी कोण होती है कैसे बनती है, सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसके इंदर करम याद रखना अच्छा रहेगा, समझ में जल्दी आएगा दिरग संदी, दिरग संदी के बाद आती है दिरग गुण वर्दी, ऐसे याद रखो दिरग गुण वर्दी क्या होगी? दिरग गुण वर्दी होगा, उसके बाद यण आयादी होगा यण संदी और उसके बाद क्या होगा? आयादी ये पांच परकार है, एक ही क्लास के इंदर साथ में मैं खतम करूँ, तो अच्छा लगेगा मेरे को और आपको दोनों को भी, क्योंकि एक दूसरे की कंपेर करके खतम करेंगे तो आराम से समझ में आ जाएगा, तो आज हमने पढ़ा ये साथ यूँ संदी होती क्या है, किस परकार से इसके क्या-क्या परकार है, किस परकार से ये बनती है, ठीके, हाँ मुख्यता संदी के तीन परकार होते हैं, तो वहां से अगर आपको बेसिक, इस क्लास को मैं आपसे हाथ चोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, अच्छे से समझना अगर समझ में नहीं आ रहा है, तो दो बार देख लेना तीन बार देख लेना, फिर भी समझ में नहीं स्वर संदी पढ़ रहे हैं पहली हैडिंग, पहले परकार के संदी पढ़ रहे हैं पांच परकार होते हैं दिरग, गुण, वर्दी, यन और अयादी कल हम इसके पांचों परकार पढ़ेंगे कि किस परकार से संदी होती है और कैसे पता करेंगे कि इसके अंदर कौन सी संदी है क्या है कल इसके example भी कराऊंगा खुब सारे और इस संदी को यहीं पे क्या करेंगे खत्म करेंगे कौन सी संदी को स्वर संदी को कल आपके स्वर संदी यहां पे खत्म हो चाएगी तो उसके बाद हमारा next topic नियमों को हम पढ़ लेंगे किसका साथ किसका योग होता है मेरे एसाब से मैं कोसिस करूँगा वेंजन संदी है वो एक ही क्लास के इंदर खत्म कराने की कोसिस मेरी रहेगी एक ही क्लास में खत्म कराने की एक नई तो दो क्लासों के इंदर तो 100% खत्म हो जाएगी तो उसके बाद विश्रग संदी है जो एक class के अंदर क्या हो जाएगी खत्म हो जाएगी तो यह संदी है 3-4 class के अंदर आपके खत्म हो जाएगी हाँ चिंता नहीं करनी है हिंडी का सेले बस बहुती फ़स्ट चलने वाला है और अच्चे से समझ में पियाने वाला है यह समझना बहुत ही जरूरी है मैं एक बार पुने कह रहा हूँ यह आज basic concept था संदी होती कि अब बाद में आपको आगे कहीं परकार नहीं मिलेंगे परकार का मतलब क्या होता है कि यह यह तरीके हैं यह सिस टाइप से यह बनती है तो वो बनी कैसे वो मैंने आपको बता दिया तो अब संदी होती कि आप कर लोगे अब आपको जहां भी क्या दिखेगा आप जहां भी देखोगे कि ए के साथ कोई इसके जैसा नहीं है इ नहीं है और दूसरा अगेरा कुछ भी जुड़ रहा है कोई भी स्वर जुड़ रहा है और वहाँ पर ये बन रहा है तो आप क्या कह दोगे साब ये यर्ण संदी है क्यों क्योंकि अभी मैंने आपको बता दिया कि ये यर्ण संदी बनती कैसे तो अब तो आपको यहाँ पर बेसिक डिटेल थी वो मैंने आपको बता दी है कल साथ ही हम स्वरसंदी के पाँचों परकारों को खत्म करेंगे कल आपकी स्वरसंदी खत्म हो जाएगी ठीक है स्वरसंदी एक ही क्लास के इंदर खत्म हो जाएगी example सही तुदारन दे के भी समझाऊंगा तो अगर सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा ये समझ में नहीं आए तो 100% आपको ये समझ में आएगा तब ही आपको स्वर संदी समझ में आएगी और मेरी यहां से आपको कोसिस है कि स्वर संदी जो आपका सबसे hard topic है इसको सबसे सरल topic बना सको तो इसके लिए आपको मेरा सयोग देना होगा मुझे सयोग देना होगा मुझे साहता देनी होगी साहता कैसी देनी है अपने दिमाग की आपका दिमाग दो यहां पे और इसको समझो अच्छे से ठीक है तब ही आपका जो संदी है वो सरल topic बन पाएगा और exam के इदर 2-3% आते है जस्थान भरती परीक्षा की तयारी कर रहे है तो आज ही लाहर कलासेज को सब्सक्राइब कीजिए